hello doston, मैं technical dev आपके लिए न्यू वीडियो लेके आया हूँ। आप देख रहे हैं कि ये LG का सिंगल डोर फ्रिज है। इसके अंदर मैं एक ऐसी सेटिंग बताने जा रहा हूँ। अगर आपके फ्रिज में ऐसी अगर यहाँ पे बहुत मोटी मोटी बर्फ़ जम जाए तो आप ये ना समझें कि ये कूलिंग बहुत ज़्यादा कर रहा है। ऐसा होता है कि जब मोटी मोटी इसमें बर्फ़ जम जाता है तो ये होता है कट ऑफ नहीं मारता है। उस सिचुएशन में आपको क्या करना है, इस जो इसके अंदर थर्मोस्टेट होता है वो हमारा ख़राब हो जाता है। आप इसे थर्मोस्टेट भी बोल सकते हैं, रेगुलेटर भी बोल सकते हैं, और जो कम बढ़ती करते हैं या फिर ये भी बोल सकते हैं, या फिर जहाँ पे एक से लेके छः तक गिनती लिखी रहता है वो चीज़ आपका ख़राब हो जाता है। और ये ध्यान रखें कि ये जो फ्रीजर है इसको कभी भी चाकू पेचकस से बर्फ़ ना निकालें, क्योंकि बहुत से लोग ऐसा कर देते हैं जिसके कारण क्या होता है गैस जो है वो निकल जाता है। अगर आपका फ्रिज कूलिंग नहीं कर रहा है LG का, तो उसके अंदर मैं दो एक ऐसी सेटिंग बताऊंगा जो आप खुद घर बैठे इसे रिपेयर कर सकते हैं। सो गाइस, वीडियो पे बने रहें, वीडियो को स्किप ना करें। अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज़ आपसे निवेदन है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और लाइक करें और कमेंट करके बताएं कि हमारी वीडियो आपको कैसी लगती है।
आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट करें और बताएं कि हमारी वीडियो आपको कैसी लगती है।
सो गाइस, आप देख रहे हैं कि इस टाइम इसमें बहुत मोटी मोटी बर्फ़ जमा है। कभी भी पेचकस या फिर कोई चीज़ ऐसी जो सख्त चीज़ हो, बिल्कुल बहुत ध्यान से आपको फ्रीजर में काम करना है, क्योंकि हल्का सा भी अगर ये जो पेच अगर मिस होता है या पेचकस आपका स्लिप कर जाता है तो छेद हो जाएगा और सारा गैस निकल जाएगा, क्योंकि फ्रीजर के अंदर गैस चलता है। और आप देख रहे हैं हमने इस साइड के इसके जो पेच हैं वो खोल दिए हैं, लेकिन ये खुलेगा नहीं क्योंकि बर्फ़ ने इसे बहुत टाइट कर रखा है और हमें ये थर्मोस्टेट खोलना है। तो आप देख रहे हैं कि हमें क्या करना है, इसको नीचे की तरफ खोलना है। अगर ये ना खुले तो आपको गर्म पानी से सारे बर्फ़ को पिघला देना है। उसके बाद इसको लॉक को खींचेंगे तो ये अपने आप इसका फ्रेम जो है वो खुल जाएगा और ये फ्रेम के अंदर ही ये थर्मोस्टेट लगे होते हैं। अगर आपका कंप्रेसर, अगर आपका फ्रिज नहीं कूलिंग कर रहा है तो सबसे पहले आपको क्या करना है, स्विच आपको ऑन करना है। स्विच ऑन करने के बाद आपका कंप्रेसर पर हाथ रखना है। अगर कंप्रेसर आपका ठंडा पड़ा हुआ है तो यहाँ पे थर्मोस्टेट होता है सबसे आगे, तो यहाँ पे हमने ये खोल दिया है। खोलने के बाद आप देख रहे हैं कि यहाँ पे एक ब्लैक लाइन आपको दिख रहा है और एक हमारा येलो लाइन जो थर्मोस्टेट में जा रहा है। ये जो दो लाइन होता है ये हमारा जो थर्मोस्टेट होता है इनमें लगता है। आपको क्या करना है, ये पीली लाइन और जो ब्लैक वाली लाइन है, जो ये थिम्बल लगे हैं, इन दोनों को निकाल के आपस में इसको मिक्स कर देना है। मिक्स जैसे ही आप करेंगे तो ये जो आपका कंप्रेसर जो नीचे लगा है वो डायरेक्ट हो जाएगा और आपका कंप्रेसर जो है वो चलना शुरू हो जाएगा। अगर आपके फ्रिज में बहुत मोटी मोटी बर्फ़ जम जाती है, जैसे आप देख रहे हैं ये तो थोड़ा बहुत जमा हुआ है, अगर मोटी मोटी बर्फ़ जम जाता है तब भी ये क्या होता है, ख़राब हो जाता है, ये कट नहीं मारता है, ये डायरेक्ट हो जाता है। और आप देख रहे हैं कि इसका जो सेंसर होता है सेंसर हमेशा इसका फ्रीजर के नीचे लगा होता है क्योंकि वो सेंस करता है कि कितने डिग्री जो कूलिंग होने के बाद इसे कट ऑफ करना है। तो ये चीज़ आप ध्यान दें। ये ये दो वायर होते हैं जो हमारा थर्मोस्टेट में आता है। इन दोनों तार को आपस में मिला लेना है। एक तार का टुकड़ा लेके या फिर इसे काट के मिला देंगे तो नीचे जो है आपका कंप्रेसर के पास पावर सप्लाई आने लगेगा और आपका कंप्रेसर जो है वो चालू हो जाएगा। तो 95% ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आता है, तो आपको ये घर बैठे ही कर सकते हैं। और इसको निकालने के लिए जो लॉक होते हैं, इन लॉक को हल्का सा पीछे की तरफ करेंगे तो ये निकल जाएगा। और ध्यान रहे कि आगे वाले जो इसके पुश वाले बटन होते हैं उनको पहले निकाल लें, क्योंकि आगे से ये फंसे रहते हैं। तो ये चीज़ ध्यान दें और बहुत आराम से करना है, क्योंकि ये जो इसके लॉक वगैरह होते हैं बहुत कमज़ोर होते हैं, प्लास्टिक वाले होते हैं और ये टूटने के चांस बहुत ज़्यादा रहते हैं। और आप देख रहे हैं कि हमने ये थर्मोस्टेट निकाल लिया है और थर्मोस्टेट ये एलजी का है और ये जो दो पिन है होते हैं इसी में ही हमारे पावर सप्लाई लगता है। और आप देख रहे हैं कि ये दो सप्लाई तो हमारा बल्ब पे जा रहा है और इसी प्रकार हमें बिल्कुल नया लाना है इसी मॉडल का, क्योंकि हमें वापस इसमें लगाना भी है नया। और आप देख रहे हैं कि ये हमने इसमें नया ला चुके हैं और आप देख रहे हैं इस प्रकार से आपको फिट करना है। और ये दांत जो है ऊपर से लॉक है वो फंस गया है, नीचे से हमारा फंस गया, मतलब ये चारों तरफ से इसमें कोई पेच नहीं लगता है, बस ये क्या होते हैं लॉक सिस्टम होता है, ये फंसे रहते हैं। तो आपको इसी प्रकार से इसे लगाना है। ये न्यू है, तो आप देख रहे हैं कि हमने इसको लगा दिया है और हमारा कंप्रेसर जो है वो चालू हो गया है। और इसके अंदर जो प्रॉब्लम था वो बहुत मोटी-मोटी बर्फ़ जम रहा था, अब ये हमने चेंज कर दिया, अब ऐसा कोई भी फॉल्ट दोबारा नहीं होगा। सो गाइस, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।